सो हेलो एवरीवन, मैं अंशुल गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं भाई Criss Cross Classes में। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं अपनी क्लास ट्वेल्थ की Geography के बारे में। चैप्टर नंबर सेवन है भाई हमारा ये, जिसका नाम है खनिज और ऊर्जा संसाधन। तो देखेंगे फटाफट से जरा इस चैप्टर में हमें क्या डिस्कस करना है। कक्षा बारह के लिए भूगोल की क्लास है हमारी ये, चैप्टर नंबर सेवन। इसके अंदर हम ये देखेंगे कि खनिज क्या होते हैं, ऊर्जा संसाधन क्या होते हैं। ठीक है भाई, इसके सभी NOTES आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी सभी वीडियोस का जो कि क्लास ट्वेल्थ की Geography के लिए है, उनका लिंक ऊपर आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेकआउट करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपको NOTES चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, QUIZZES या बाकी कोई भी कंटेंट, तो अभी के अभी विजिट करें Criss Cross Classes dot in. तो चलिए देखते हैं भाई क्या क्या पढ़ना है हमें। तो इस चैप्टर खनिज एवं ऊर्जा संसाधन में हम बात करेंगे खनिज क्या होते हैं, धात्विक और अधात्विक खनिज क्या होते हैं, भारत में कौन कौन सी खनिज एजेंसियां हैं, भारत में खनिजों का वितरण किस प्रकार है, ऊर्जा संसाधन किन्हें कहते हैं, खनिजों के संरक्षण का क्या मतलब है और साथ ही साथ किस प्रकार खनिजों का संरक्षण किया जा सकता है। तो देखिए भाई, खनिज को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है, धात्विक और अधात्विक। तो जिनमें धातु के गुणधर्म पाए जाते हैं वो धात्विक खनिज होते हैं, जिनमें नहीं पाए जाते वो अधात्विक खनिज होते हैं। धात्विक खनिजों को भी हम दो भागों में बांट देते हैं, पहले तो होते हैं लौह और दूसरे अलौह। तो जिनमें लोहे का अंश पाया जाता है वो लौह खनिज होते हैं और जिनमें लोहे का अंश नहीं पाया जाता वो अलौह खनिज होते हैं। तो लोहे वाले जैसे कौन कौन से हो गए भाई, लोहा हो गया, मैग्नीज हो गया, और अलौह कौन से होते हैं, तांबा और बॉक्साइट वगैरह। अधात्विक खनिजों में भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं ईंधन खनिज जैसे कि हमारा कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, और अन्य अधात्विक खनिज जैसे कि माइका, चूना पत्थर और ग्रेफाइट वगैरह। तो इस तरीके से इन सबको बांटा जाता है। तो अब एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले समझते हैं भाई खनिज क्या होते हैं। तो खनिज एक प्राकृतिक पदार्थ है जिन्हें खनन की प्रक्रिया द्वारा प्रकृति से प्राप्त किया जाता है। तो ये एक प्राकृतिक पदार्थ है जो एक बहुत लंबे दौर के द्वारा क्या हुए हैं भाई, विकसित हुए हैं और इन्हें खनन के द्वारा यानी खुदाई करके प्राप्त किया जाता है। उदाहरण के लिए जैसे हमारा लोहा हो गया, कोयला हो गया, बॉक्साइट हो गया, ये सब क्या है भाई, खनिज है। ठीक है भाई, इनकी रासायनिक और भौतिक विशेषताओं के आधार पर, यानी इनकी रासायनिक विशेषता क्या है और ये दिखते कैसे हैं, भौतिक विशेषताएं, इसके आधार पर खनिजों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटते हैं हम। पहले तो है धात्विक खनिज और दूसरे कौन से हैं भाई, अधात्विक खनिज। तो एक एक करके देखते हैं। पहले धात्विक खनिज को। तो वह खनिज जो धात्विक उत्पत्ति के होते हैं, ये मिस टाइप्ड है भाई, जो धात्विक उत्पत्ति के होते हैं धात्विक खनिज कहलाते हैं। यानी ऐसे खनिज जिनकी उत्पत्ति जो होती है धात्विक होती है, यानी जो धातु के द्वारा बने होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है भाई, धात्विक खनिज। जैसे लौह अयस्क हो गया, तांबा हो गया, सोना हो गया, ये सब क्या है भाई? धात्विक खनिज है। इनमें क्या होता है कि इनमें धातु के गुणधर्म पाए जाते हैं, जैसे तन्यता हो गया, आघातवर्ध्यता हो गया, ठीक है। तो ये सब चीजें इनके अंदर पाई जाती हैं। आपको ये पता होगा, आपने पहली क्लासेस में पढ़ी होंगी, यानी जो आपकी पिछली क्लासेस थी, कि जो धातु होती है उसके गुणधर्म क्या होते हैं कि भाई वो ध्वनिक होती है। ध्वनिक होने का मतलब कि भाई अगर हम उसे क्या करें भाई, किसी चीज से पीटें तो उसके अंदर आवाज गूंजती है। आवाज क्या होती है? गूंजती है। दूसरा क्या होता है भाई, वो विद्युत की सुचालक होती है, ऊष्मा की सुचालक होती है। उसी के साथ साथ आपने पढ़ा होगा कि आघात वर्धे होती है। आघात वर्धे का मतलब कि जिसे पीट पीट कर हम क्या कर सकते हैं भाई, चादर बना सकते हैं। जैसे लोहे को पीट पीट कर चादर में परिवर्तित कर सकते हैं, लकड़ी को नहीं कर सकते क्योंकि वो चूरा बन जाती है, ठीक है भाई। तो इस तरीके से ये सब गुणधर्म जिसमें पाए जाते हैं वो क्या होती है भाई, धातु होती है, यानी कि धात्विक खनिज होते हैं। तो धात्विक खनिजों को भी मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है, पहले हैं लौह और दूसरे हैं अलौह। तो वह खनिज जिनमें लोहे का अंश मौजूद होता है लौह धात्विक खनिज कहलाते हैं। उदाहरण के लिए हमारे पास लोहा हो गया, मैंगनीज हो गया और अलौह। वह खनिज जिनमें लोहे का अंश मौजूद नहीं होता अलौह धात्विक खनिज कहलाते हैं। उदाहरण के लिए तांबा हो गया, बॉक्साइट हो गया, ये सब क्या है भाई, ये अलौह धात्विक खनिज है। फिर आती है बात कि अधात्विक खनिज क्या होते हैं। तो अधात्विक खनिज कार्बनिक तथा अकार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं। कार्बनिक उत्पत्ति का मतलब है कि भाई जो लंबे समय से पृथ्वी के अंदर दबे प्राणियों और पादप जीवों से प्राप्त होते हैं। अधात्विक अकार्बनिक खनिज कौन से हैं, जो इस प्रकार के नहीं होते, यानी कि जो नॉर्मली पाए जाते हैं। तो देखिए अधात्विक खनिजों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है। पहले कौन से हैं भाई, कार्बनिक, और दूसरे कौन से, अकार्बनिक। कार्बनिक कौन से है, वह खनिज जो कार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं, ईंधन खनिज भी कहलाते हैं। जैसे कि जो पृथ्वी में दबे प्राणी और पादप जीवों से प्राप्त किए जाते हैं तो वो ईंधन खनिज यानी कि कार्बनिक उत्पत्ति के खनिज होते हैं। जैसे कि कोयला हो गया, पेट्रोलियम। ऐसा माना जाता है ना कि आज से बहुत समय पहले जो जीव वगैरह थे या पेड़ वगैरह थे वो जमीन के अंदर दब गए और प्रेशर और तापमान की वजह से कोयले और पेट्रोलियम में परिवर्तित हो गए, तो ये कार्बनिक उत्पत्ति के खनिज है। अन्य खनिज जैसे हम देखें तो वो अकार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं, ठीक है भाई। जैसे अभ्रक हो गया, चूना, ग्रेफाइट वगैरह, यानी ये जीवित प्राणियों से नहीं बने, ये नेचुरली पाए जाते हैं, ठीक है भाई। भारत में अगर खनिज एजेंसियों के बारे में बात करें तो भारत में जो खनिजों का व्यवस्थित सर्वेक्षण और उनके अन्वेषण का कार्य किया जाता है कई एजेंसियों द्वारा किया जाता है। जैसे कौन कौन सी भाई, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी जीएसआई हो गया, तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग ओएनजीसी हो गया, खनिज अन्वेषण निगम लिमिटेड एमईसीएल, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम NMDC, Indian Bureau of Mines IBM, Bharat Gold Mines Limited BGML और राष्ट्रीय एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड NALCO, ठीक है भाई। तो ये सब मेन एजेंसीज हैं। इनकी शॉर्ट फॉर्म वगैरह कभी-कभी पूछते हैं तो वो आपको थोड़ा सा माइंड में रखनी है।
ठीक है भाई, आगे देखते हैं भारत में खनिजों का वितरण किस प्रकार है। इसका मतलब है कि भारत में खनिज कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो मुख्य रूप से देखें तो भारत में खनिज तीन पट्टियों में वितरित है, यानी तीन अलग अलग क्षेत्रों में वितरित है। पहला तो है उत्तर पूर्वी पठारी क्षेत्र। ठीक है भाई, जो उत्तर पूर्व के पठारी क्षेत्र है वहां पर, इसके अंदर देखो उड़ीसा के पठार हो गए, छोटा नागपुर हो गया, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्से आते हैं। इस पट्टी में मुख्य रूप से कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं भाई? कोयला, बॉक्साइट, लौह अयस्क, अभ्रक और मैग्नीज वगैरह। इन खनिजों के कारण अधिकांश लोहा और इस्पात उद्योग का है भाई यहीं पर ही स्थित है, क्योंकि ये सब खनिज पाए जाते हैं तो जो उनके लिए क्या करते हैं भाई, कच्चे माल का कार्य करते हैं, इसीलिए ज्यादातर उद्योग यहाँ पर ही पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो दूसरा है हमारा दक्षिण पश्चिमी पठार प्रदेश। इस पट्टी में गोवा हो गया, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल के हिस्से शामिल है। गोवा में लौह अयस्क की खानें स्थित है। ठीक है भाई, मैनाजाइट रेत और थोरियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं भाई? यहीं पर ही पाए जाते हैं। ठीक है, इसी के अलावा अगर हम देखें तो नेक्स्ट है हमारा उत्तर पश्चिमी प्रदेश। इस पट्टी में खनिज धारवाड़ चट्टानों से जुड़े हैं जो गुजरात और राजस्थान के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं, जैसे कि तांबा हो गया, जस्ता, ग्रेनाइट, संगमरमर, बलुआ पत्थर और जिप्सम आदि यहाँ पर पाए जाते हैं। ये चूना पत्थर और डोलोमाइट खनिजों के कारण सीमेंट उद्योग यहाँ पर बड़े रूप में विकसित हुआ है। ठीक है, और साथ ही साथ गुजरात और राजस्थान में नमक का उत्पादन भी होता है। तो ये तीन क्षेत्र आपको क्या करने हैं भाई, याद रखने हैं। अब यहाँ पर हमारे खनिज वाला टॉपिक फिनिश हो जाता है। बात आती है कि भाई ऊर्जा संसाधन क्या होते हैं। तो वह सभी संसाधन जो ऊर्जा प्रदान करते हैं क्या कहलाते हैं भाई, ऊर्जा संसाधन कहलाते हैं। यानी वह संसाधन जिनसे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है क्या कहलाते हैं, ऊर्जा संसाधन। जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, तो ये सब ऊर्जा संसाधन है। अब ऊर्जा संसाधनों के दो प्रकार है, पहले तो वो है परंपरागत संसाधन और दूसरे कौन से है भाई, अपरंपरागत संसाधन। ठीक है भाई, इन्हें अनवीकरणीय और नवीकरणीय भी बोलते हैं। तो परंपरागत संसाधनों का मतलब क्या है, ऐसे संसाधन जिनका प्रयोग हम एक लंबे दौर से कर रहे हैं, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, तो ये सब वो संसाधन है जिनका प्रयोग हम एक लंबे दौर से कर रहे हैं और ये अनवीकरणीय है। अनवीकरणीय का मतलब कि भाई ये एक दौर बाद क्या होगा, समाप्त हो जाएंगे, यानी ये समाप्त हो सकते हैं। अपरंपरागत संसाधन वो हैं जिनका प्रयोग अभी हम एक लंबे दौर से नहीं कर रहे हैं, यानी इतने लंबे दौर से हम इनका प्रयोग नहीं कर रहे हैं, पर हम चाहे तो इनके प्रयोग को बढ़ा सकते हैं। ठीक है, और ये नवीकरणीय है। नवीकरणीय होने का मतलब कि ये कभी खत्म नहीं होंगे। जैसे अगर हम देखें कि भाई जो प्रकाश की ऊर्जा यानी सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा है, जल से जो हमें ऊर्जा मिलती है, तो ये सब कभी खत्म नहीं होगा। ठीक है, तो इसी वजह से नवीकरणीय संसाधन है। तो परंपरागत संसाधन कौन से हैं भाई, अनवीकरणीय, खत्म हो सकते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम वगैरह। और अपरंपरागत संसाधन जिनका प्रयोग अभी हम नहीं कर रहे हैं, ये नवीकरणीय संसाधन है, जैसे कि हमारा सौर ऊर्जा हो गई, जल ऊर्जा हो गई, तो ये सब क्या है भाई, वायु ऊर्जा हो गई, जो पवन ऊर्जा का प्रयोग करते हैं हम, तो ये सब क्या है, ये सब नवीकरणीय संसाधन है, यानी ये कभी खत्म नहीं होंगे।
तो ऊर्जा के परंपरागत संसाधन, जैसा कि मैंने आपको बताया, ऊर्जा के परंपरागत संसाधन उन संसाधनों को कहा जाता है जिनका प्रयोग मानव एक लंबे समय से कर रहा है। ऊर्जा के परंपरागत संसाधन अनवीकरणीय है, यानी एक बार उपयोग किए जाने के बाद इन्हें पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता। ये क्या है भाई, ये समाप्य है, यानी एक समय के बाद ये सभी संसाधन क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। विश्व में ऊर्जा के परंपरागत संसाधनों का वितरण असमान है, यानी किसी देश के पास तो बहुत सारा कोयला है, पेट्रोलियम किसी देश के पास ज्यादा है, जबकि अन्य देशों के पास इसकी बहुत ज्यादा कमी है। तो विश्व में ऊर्जा के जो परंपरागत संसाधन है उनका वितरण बहुत ज्यादा असमान है। और विश्व में जो प्रदूषण है, ठीक है भाई, जो प्रदूषण बढ़ रहा है उसका भी मुख्य कारण क्या है भाई, यही परंपरागत संसाधन है, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया। दूसरे हमारे ऊर्जा के अपरंपरागत संसाधन, तो ऊर्जा के अपरंपरागत संसाधन उन संसाधनों को कहा गया है जिनका प्रयोग मानव लंबे समय से नहीं कर रहा, परंतु अब उनका प्रयोग क्या कर रहे हैं भाई, धीरे धीरे करना हम शुरू कर रहे हैं। ये जो ये संसाधन है ये नवीकरणीय है, यानी एक बार उपयोग करने के बाद हम इन्हें पुनः प्राप्त कर सकते हैं। जैसे पवन ऊर्जा है, पवनें तो हमेशा चलती ही रहेंगी, तो उसका प्रयोग हम बार बार कर सकते हैं। ये जो ये संसाधन है यानी अपरंपरागत संसाधन, ये असमाप्य है, यानी ये कभी समाप्त नहीं होंगे। और साथ ही साथ इन संसा-, जो परंपरागत संसाधन है उनकी तुलना में इन अपरंपरागत संसाधन क्या है भाई, लगभग हर देश के अंदर समान रूप से वितरित है। जैसे पवनें तो हर जगह ही चलती है, नदियां भी हर जगह ही हैं, सौर ऊर्जा भी सबको मिलती है, तो ये ज्यादा समान रूप से वितरित है और इनसे पर्यावरण को लगभग ना के बराबर नुकसान होता है, यानी कोई प्रदूषण नहीं होता। जैसे हमारी सौर ऊर्जा हो गई, पवन ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा वगैरह। तो अब बात आती है कि भाई खनिजों का संरक्षण क्या होता है। तो देखो, अगर हम देखें तो हमारा देश या कोई सा भी देश हो, उसकी सभी जरूरतों को पूरा करने में जितनी भी उसकी ऊर्जा की जरूरत है उसको पूरा करने में खनिज क्या है भाई, महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है भाई, जैसे गाड़ी चलाने की बात करें तो हम पेट्रोलियम, डीजल वगैरह, पेट्रोल वगैरह की जरूरत होती है, तो वो पेट्रोलियम से ही आता है। बिजली बनाने के लिए भी बड़े स्तर पर कोयले का प्रयोग किया जाता है। तो ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति कौन करता है भाई, ये खनिज ही करते हैं। अब खनिजों का संरक्षण इसीलिए आवश्यक है क्योंकि ये ऊर्जा के मुख्य साधनों में से एक है, और अगर एक समय बाद ये समाप्त हो जाएंगे तो इन्हें दोबारा बनने में क्या लगेगा भाई, लाखों वर्षों का समय लगेगा। ठीक है भाई, और इसी वजह से इनकी समाप्ति के बाद इन्हें प्राप्त करना अत्यंत कठिन हो जाएगा। तो इसीलिए ये जरूरी है कि हम सतत पोषणीय विकास करें, यानी वर्तमान दौर में इन खनिजों का संरक्षण करें, बाकी अपरंपरागत स्रोतों की तरफ जाएं, सौर ऊर्जा का प्रयोग करें, जल ऊर्जा का प्रयोग करें, भूतापीय ऊर्जा का प्रयोग करें, ताकि क्या किया जा सके भाई, बेहतरीन तरीके से जो हमारी ऊर्जा की आवश्यकताएं हैं उन्हें पूरा किया जा सके। ठीक है भाई, और आगे आने वाली पीढ़ी के लिए ये संसाधन खत्म भी ना हो। तो कैसे कर सकते हैं भाई हम?
तो क्योंकि ये समाप्य संसाधन है इसीलिए उन्हें बनने में लंबा समय लगता है और इसीलिए इनका संरक्षण आवश्यक है। तो संरक्षण करेंगे कैसे? देखो, पहला तो सीमित उपयोग करके, यानी कि वर्तमान में उपलब्ध खनिजों का सीमित उपयोग करके उनका संरक्षण किया जा सकता है ताकि भविष्य में भी उनकी उपलब्धता बनी रहे। तो जितना जरूरी है सिर्फ उतना ही उपयोग करके। दूसरा है पुनः उपयोग करके, यानी कि बार बार उपयोग करके। तो धात्विक खनिजों का पुनः उपयोग किया जा सकता है, जैसे मान लीजिए लोहा है उसे पिघलाकर फिर कुछ और बनाया जा सकता है, उसके बाद कुछ और, तो इस तरीके से पुनः उपयोग करना चाहिए। और साथ ही साथ अपरंपरागत स्रोतों की तरफ हमें बढ़ना चाहिए, यानी जो ऊर्जा के अपरंपरागत स्रोत है, ऐसे स्रोत हैं जो कि जरूरी है किसके लिए भाई, ऊर्जा की पूर्ति के लिए, और साथ ही साथ ऐसे स्रोत हैं जो कभी खत्म नहीं होंगे, जैसे पवन ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, इन सब का प्रयोग करना चाहिए ताकि जो कोयला पेट्रोलियम है वो आने वाली पीढ़ी के लिए भी बचे रहे भाई। तो ये हमारा कंप्लीट पार्ट था, एक ही पार्ट के अंदर हमने ये पूरा चैप्टर कंप्लीट किया है भाई। तो आई होप कि सबको क्लियर हो गया होगा। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। NOTES वगैरह आपको सब नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, notes, important question, quiz, objective question सब कुछ मिल जाएंगे। हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें भाई, ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बाकी कंटेंट के लिए। सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही चैनल को, क्योंकि ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके लिए रेगुलरली आती रहेंगी। और वीडियो को लाइक जरूर कर दें भाई, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है। साथ ही साथ हमारे मेंटी QUIZ यानी लाइव क्विजेस की क्लासेस चल रही हैं रेगुलरली, तो उसे ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूले। साढ़े तीन बजे हिस्ट्री और साढ़े आठ बजे पॉलिटिकल साइंस। तो thank you very much everyone for joining the session. Thanks a lot.